Shahrukh khan नाम तो सुना ही होगा। आज हम बात करेंगे Shahrukh khan के बारे में। बताया जा रहा है कि जो Qatar ने हाल ही में जो आठ India Navy वेटरन्स को छोड़ दिया है, जो कि अठारह महीने से स्पेनिश चार्जेस में जेल में हैं, उनको बताया जा रहा है कि उनको छुड़ाने के पीछे Shahrukh khan का बहुत बड़ी हाथ है। अब ये बात कितना सच है कितना झूठ है, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और Shahrukh khan के तरफ से भी क्या कोई आ, आ, कोई भी अपडेट दिया गया है उसके बारे में भी ये सेशन होने वाला है। I think the video and audio is clear. थोड़ा सा मुझे टाइम दे दीजिए। I think uh, हाँ सुनाई दे रहा होगा। तो हम बात करेंगे आज Shahrukh khan के इसके ये ये चीज के बारे में कि जो 18 महीने से जो लोग, जो आठ नेवी पर्सनल Qatar में बंद थे, ऐसा क्या हो गया। और मैक्सिमम लोग ये भी बोलने लगे हैं कि क्या ऐसा ही है कि Shahrukh khan का Qatar विजिट करने के कारण इतने बड़े नामुमकिन चीज को मुमकिन किया गया। तो क्या ये बात सच है और क्या Shahrukh khan ने सच में ही वेटरन्स की मदद की है? अगर आप भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हो तो इस वीडियो को आखिर तक मत जरूर देखिएगा। वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा। आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन पता नहीं आपको लाइक करना नहीं आता, आप लोग लाइक करते नहीं हो, बहुत बुरा लगता है। प्लीज लाइक कर दिया करो वीडियो को और शेयर किया करो। और अगर आपको वीडियो के बारे में कोई भी कमेंट करना है तो जरूर कमेंट बॉक्स में वो लिख दो। We will definitely see your comment and we will try to make any kind of improvement which will be helping you for your preparation. ठीक है, और इसके साथ आपको ये भी बता देते हैं कि 2025 के GS Foundation बैच में अगर भर्ती होना है, आपको एडमिशन लेना है तो this is the right time, क्योंकि 30% डिस्काउंट तो चल ही रहा है। इसी नंबर पे कॉल करके इसके डिटेलिंग्स आप ले सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे हमारी MALUKA IAS magazine के बारे में, जो कि आ, आ चुका है मार्केट के अंदर, जो कि हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी दोनों में ही आपको मिलेंगे। और बेसिकली इसका हम होम डिलीवरी भी कर रहे हैं, तो आप इंडिया के कोई भी प्रांत से हो तो आप हमें इसी नंबर पे कॉल करके इसके जानकारी ले सकते हो। चलो बात करते हैं एसआरके के। अब एसआरके की बात इसलिए आएगी क्योंकि Shahrukh khan एक बहुत ही मशहूर और सक्सेसफुल बॉलीवुड एक्टर सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं है, वो मिडिल ईस्ट में भी बहुत ही जानी मानी हस्ती है। वो अपने फिल्म्स और फैन बेस को यहाँ पे इतना तक फैला दिया है कि बात यहाँ पे आ रही है क्या क्या पता Qatar के राजधानी दोहा में जो Shahrukh khan गए थे, इसी के कारण उन्होंने वहां पे स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर की तरह भी अपने आप को शिरकत किया था शिरकत किया था। तो उन्होंने क्या वहां पे Qatar के प्राइम मिनिस्टर जो एमीर कहते हैं उनको, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रहमान बिन जस्मीन अल थनी, उनसे कैसे मुलाकात की, उनसे क्या क्या ऐसे बातचीत की जाके वो वहां पे जो इतने दिन से बंद पड़े हुए, इतने दिन से जिनको डेथ सेंटेंस मिल चुका था, ऐसे जो नेवी पर्सनल थे वहां पे, तो उनको क्या इन्होंने इनकी बातचीत से छुड़ा गया, मतलब इन्होंने छुड़ा दिया। तो क्या ऐसे बातचीत हुआ, इसके बारे में बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन हो रहा था। अगर हम बात करें कि आ, हमारी पॉलिटिकल जो डेवलपमेंट है, डिप्लोमेटिक डेवलपमेंट है, उसी हिसाब से बीजेपी लीडर और फॉर्मर राज्यसभा एमपी सुब्रमण्यम स्वामी का एक ट्विटर, जो कि अभी जिसका नाम है एक्स, इसका यहाँ पे इंपॉर्टेंस दिखता है, जहां पे ये लिखा है कि Modi should take cinema star Shahrukh Khan to Qatar with him since after MEA and NSA had failed to persuade the sheikhs of Qatar. बहुत दिन से Modi government was trying to make imprisoned, sorry, जिनको प्रिजनर प्रिजन से जिनको निकालने की कोशिश कर रहे थे, उनके चलते वक्त सुब्रमण्यम स्वामी ने ये बात कही कि ये जो आठ लोग हैं, इन जो आठ नेवी पर्सनल को वहां पे बंद किया गया है, जिनको डेथ सेंटेंस भी मिली है, इनको छुड़ाने के लिए आप एक काम करो, साथ में Shahrukh khan को ले जाओ। ये जो ट्विटर की ये जो पॉइंट है, ये भी बहुत ज्यादा तेजी से फैल गया। ये जो आठ लोग हैं, इनमें captain Navjeet Singh Gill, captain Saurabh Vashisht, commander Purnendu Tiwari, captain Birendra Kumar Verma, commander Sugunakar Palaka, commander Sanjeev Gupta, commander Amit Nagpal और सेलर रागेश जी है। अगस्त 2022 में Qatar में एक प्राइवेट कंपनी जिसका नाम है देहरा ग्लोबल, उनके लिए ये लोग काम करते हुए अरेस्ट किए गए थे, क्योंकि इनके ऊपर ये चार्ज लगाया गया कि ये इजराइल के लिए स्पाइंग कर रहे हैं। और ये जो कंपनी है, इस कंपनी का काम कुछ ऐसा बताया गया है कि ये बहुत सारे डेटा प्रोवाइड करते हैं अपने क्लाइंट्स को, लेकिन वो डेटा कैसे प्रोवाइड करते हैं, क्या होता है, इसके बारे में वो कंपनी ने कुछ भी बातचीत नहीं की, क्योंकि इनके अरेस्ट के तुरंत बाद उस कंपनी को बंद किया गया। तो ये जो चीज चल रहा था, ये जो स्पाइंग की जो भी इनके ऊपर चार्जेस लगे थे, वो बहुत ही हेनियस क्राइम माना जाता है Qatar के अंदर। अक्टूबर 2023 में Qatar के जो कोर्ट है, कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंसेस है, इन्होंने इन सभी को डेथ सेंटेंस दे दिया। और ये जो घटना घटी वो इंडिया के सरकार और इनके परिवार वालों के लिए डीपली शॉकिंग था। <coughs> सॉरी, शेख तमीम बिन हमाद अल थानी, इन्होंने इनके पास बहुत बार भारत की तरफ से ये सब लोगों की, जो इन लोगों के यहाँ पे बात किया जा रहा है।
इनकी जो बात किया जा रहा है, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बहुत बार इनको इस बारे में बात की है और उनको रिहा करने की बात की, लेकिन पहले तो बहुत टाइम लगा इंडियन नेशनल को सुनने के लिए, लेकिन फिर जाके फॉरेन सेक्रेटरी विनय क्वात्रा के अकॉर्डिंग बहुत दिन बाद जाके मोदी जी को इन इन ये सब चर्चे की जवाब मिली। क्या हुआ, ये एफर्ट का जवाब के थ्रू Qatar की कोर्ट ऑफ अपील ने इनकी डेथ सेंटेंस को डिफरेंट जेल टर्म्स में कन्वर्ट किया दिसंबर 2023 में, और जाके 2024 फरवरी 12 तारीख को इन सभी को रिहा कर दिया। मतलब इनको और अभी कोई भी डेथ सेंटेंस या इनको जेल टर्म्स कुछ भी नहीं करना पड़ा। डायरेक्टली इनमें से जो आठ लोगों में से सात लोग इंडिया में वापस आ चुके हैं और एक जो अभी भी Qatar में है उनके इंडिया में ज्वाइन करने की वेट भी सब लोग कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक एक सक्सेस हुआ इंडिया के वजह, मतलब इंडिया के लिए, क्योंकि अगर हम बात करें इंडिया और Qatar के जो आ, मतलब अगर हम मैप को देखें तो हम देख सकते हैं यहाँ पे जो पर्शियन गल्फ के अंदर Qatar लोकेटेड है, और अगर इंडिया से इसके कनेक्शन की बात करें तो हम देख सकते हैं जो इंडिया और मिडिल ईस्ट यूरोप की इकोनॉमिक कॉरिडोर है जिसको आईएमईसी कह जा, कहा जाता है, उसी के अंदर Qatar भी आते हैं as a very important place. Recently जो ऑयल को लेकर डेवलपमेंट हुआ है इंडिया और मिडिल ईस्ट के बीच, या बा, मतलब बात कर सकते हैं कि वेस्ट एशियन कंट्री के बीच, क्योंकि सिर्फ ऑयल नहीं बहुत सारे एफिशिएंट एनर्जी या ट्रेड की बात करें, इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट की बात करें, ये सारे जगह में ये जो एरिया है वो इंडिया के लिए डिप्लोमेटिकली बहुत ही कंसर्न की जगह है। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि Qatar के, Qatar में इंडिया इंडियन सात लाख से भी ज्यादा वहां पे मौजूद है, और जो सात लाख इंडियन Qatar को बेटर करने में, मतलब Qatar की डेवलपमेंट और प्रॉस्पेरिटी में कंट्रीब्यूट करने में काम कर रहे हैं। ये जो आठ लोगों की रिलीज है ये ह्यूमैनिटेरियन और कंपैशनेट वैल्यू भी बहुत क्रिएट करता है Qatar के सामने, Qatar के पास या Qatar के लिए इंडियंस के जो सम्मान है वो बहुत बढ़ चुका है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि क्या Shahrukh khan के Qatar में जाना, कुछ दिन पहले उन्होंने जो एशियन फुटबॉल का जो फुटबॉल का जो फाइनल था उन्होंने वहां पे गए, वहां के जो एमीर है उनसे मिले, क्या उनका वो मिलना ही इतना हेल्प कर दिया कि पूरे सिनेरियो बदल गए। तो उसी के बारे में अगर लास्ट में हम बात करें तो उसको खुलासा करते हुए Shahrukh khan की ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है। उस स्टेटमेंट में उन्होंने क्लियर कट बताया गया, बताया है कि देखो ये जो नेवल ऑफिसर्स जो Qatar से रिलीज हुए हैं इनमें मेरा कोई हाथ नहीं है। इन्होंने बोला है कि देखो जो अगर कोई भी इन्वॉल्वमेंट आपको लग रहा है वो नहीं है, क्योंकि मेरा Qatar के जो लीडर है उनके साथ इनके बारे में बात करने की जरूरत है ही नहीं, बिकॉज हमारे जो इंडियन लीडर है वो बहुत बहुत ज्यादा कैपेबल है ऐसे चीजों से डील करने के लिए। तो बेसिकली Shahrukh khan की ऑफिशियल स्टेटमेंट ये बताता है ये जो डेवलपमेंट हुआ है Qatar और इंडिया के बीचों के जो रिश्ते ऐसे डिप्लोमेटिक वे में एक विक्ट्री पा चुके हैं, ये चीज Shahrukh khan की तरफ से नहीं, इंडियन जो ग्लोबल पॉलिटिकल सिनेरियो में जो लीडरशिप की भूमिका है उसी का ही एक कारनामा है। तो ये केस वैसे इंडिया के जो चैलेंजेस है वो अपॉर्चुनिटीज है उसको बहुत ज्यादा हाईलाइट करता है और मिडिल ईस्ट के साथ इंडिया की जो एंगेजमेंट है उसको और बेहतरीन करने की करने की ऊपर ये सूचक बनता है। और एक चीज आपको बता देते हैं कि जो रिलीजियन में जो रिलेशनशिप है उसको अगर हम एनर्जी सिक्योरिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ और डायस्पोरा वेलफेयर के वजह से भी देखें तो ये जो सिचुएशन है बहुत ही बहुत ही अच्छा डेवलपमेंट है in case of the relation of India and Qatar, क्योंकि Qatar is one of the very important country for India from the Middle East. चाहे जैसे मैंने बताया ट्रेड की बात हो या हमारी एनर्जी एफिशिएंसी की बात हो या हमारे सॉफ्टवेयर सॉफ्ट पावर डेवलपमेंट, जैसे आपको पता ही है मैंने जैसे बोला, इसलिए Qatar के साथ Shahrukh khan के नाम को जोड़ा गया कि भारतवर्ष में, भारतवर्ष के अंदर Shahrukh khan के कितने सारे फैन हैं, उससे कई गुना ज्यादा फैन मिडिल ईस्ट में शाहरुख का पाया जाता है और Qatar उनमें से एक कंट्री है। तो बेसिकली यही बात है, Shahrukh khan ने सभी क्लेम को अनयूनिवोकली डिनाई किया है और बोल दिया है ये अनफाउंडेड है, इस मैटर में उनका कोई भी रोल नहीं है। तो यही था आज का सेशन और आशा करती हूँ ये आपके बहुत सारे क्वेश्चंस को क्लियर किया हुआ होगा और हमारे MALUKA IAS के सारे ऐप्स में आप ज्वाइन कर चुके होंगे, हमारे जो ऐप्स अवेलेबल है उसमें और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल है इसमें भी आप ज्वाइन करना मत भूलिएगा। आप सभी को आज के लिए यहाँ पे थैंक यू कहते हैं और आपसे फिर मिलेंगे। बाय बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।